मालिक की इज्जत का फलूदा होते देख बदलने लगे गोदी मीडिया के एंकर के तेवर। कांग्रेस प्रवक्ता ने गोदी चैनल पर जब बीजेपी की पोल खोलनी शुरू की तो एंकर साहिबा तरह तरह के इशारे करने लगी, क्योंकि मालिक की पोल खुलते हुए वो कैसे देख सकती थी। इसी वजह से इशारों ही इशारों में अपनी टीम से कहने लगी कि कांग्रेस प्रवक्ता को रोक दो। स्टूडियो में बैठकर ही नाराजगी दिखाने लगी, क्योंकि शायद मैडम साहिबा ने सोचा भी नहीं होगा कि कांग्रेस के प्रवक्ता इतनी सच्चाई बोल देंगे, बीजेपी के झूठों को, उसके प्रोपेगेंडो को सबके सामने लाकर रख देंगे। लेकिन जब ये सब बातें सच होने लगी तो फौरन से एंकर को दखलंदाजी देनी पड़ी, इशारे करने लगी, क्योंकि बीजेपी के प्रवक्ता पर कोई जवाब नहीं बन रहा था। वो सोच रहे थे कि अपनी सरकार की नाकामियों पर क्या बोले, इसलिए वो भी खामोश होकर बैठे रहे। मगर बीजेपी के लिए एंकर साहिबा ने अपना पूरा फर्ज निभा दिया। दरअसल सोशल मीडिया पर aajtak की एक वीडियो वायरल हो रही है। aajtak के स्टूडियो में एक डिबेट चल रही थी और उसमें कांग्रेस प्रवक्ता आलोक शर्मा और बीजेपी के प्रवक्ता गौरव भाटिया दिख रहे हैं और साथ में शो को आगे बढ़ाने वाली एंकर anjana om kashyap भी दिख रही हैं। इस डिबेट में और भी लोग शामिल हैं। इस वीडियो में आलोक शर्मा बीजेपी की पोल खोलते हुए कहते हैं कि हमसे सत्तर साल का हिसाब ये लोग मांगते हैं, लेकिन एक इलेक्टोरल बॉन्ड का हिसाब देने में इन लोगों को परेशानी होने लगी। एक पीएम केयर फंड का और हिसाब दे दीजिए, पूरे देश को पता चल जाएगा कि कितनी भ्रष्टाचारी सरकार है ये।
बार बार कहते हैं सत्तर साल में क्या हुआ, हमसे सत्तर साल का हिसाब मानते हैं ये लोग। एक इलेक्ट्रल बॉन्ड का हिसाब देने में इनकी जान निकल गई, आज भी छुपाते फिर रहे हैं। एक पीएम केयर फंड का और दे दीजिए हिसाब, पूरे देश को पता चल जाएगा कितनी भ्रष्टाचारी सरकार है ये। पीएम केयर्स फंड में चाइना से पैसा आता है, इलेक्ट्रल बॉन्ड्स में पाकिस्तान से पैसा आता है, और राष्ट्रवाद का पाठ पढ़ाते हैं पूरे देश को। ये सर्वे आ गया, ओपिनियन पोल आ गया, ये सब तमाम आपकी
अंजना जी को दिखाना चाहता हूं, झूठ पकड़ा जाता है इनका। देखिए
अरे रुक जाइए, रुक जाइए।
एजेंसीज हैं, तमाम आपकी एजेंसीज हैं। पैसा दे के आप टीवी चैनल पे ओपिनियन पोल चलवाते हैं, और बीजेपी इलेक्ट्रल बॉन्ड्स का पैसा पूरी तरह से इन्हीं कामों में खर्च करती है। एमएलए खरीदो, सरकारें गिराओ। जिस सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ईडी के डायरेक्टर पांच साल तक गैर कानूनी तरीके से, गलत तरीके से वहां पर पोस्ट पर रहे, वो व्यक्ति कहां है आज? क्या वो देश छोड़कर भाग गया? किसके कहने पर ये तमाम ईडी और सीबीआई और इनकम टैक्स की रेड होती है कि पहले रेड कराओ, तीसरे दिन काम दे दो और फिर पैसा जेब के अंदर डाल लो। ये जो लूट कांड चल रहा है, जो वसूली कांड चल रहा है, अब इसकी परतें खुलनी शुरू हुई हैं। और जिस दिन सारी परतें खुलेंगी, मैं तो चैलेंज करता हूं देश के प्रधानमंत्री को कि पीएम केयर फंड, जिसको आप सुप्रीम कोर्ट में जाकर कहते हैं प्राइवेट संस्था है ये, प्राइवेट ट्रस्ट है ये, इसके ये आरटीआई के दायरे में नहीं आती है, तो हम पूछना चाहते हैं कि प्रधानमंत्री का नाम लगाकर विदेशों से पैसा क्यों लिया गया? हम पूछना चाहते हैं कि आप केवल ये बताइए कि राष्ट्रीय चिन्ह लगाकर किस प्राइवेट कंपनी को इजाजत है कि वो पैसा वसूल करे?
चलिए उत्तर देने दीजिए अंजना जी, कहाँ इधर उधर घूम रहे हैं वो, एक तथ्यात्मक बात नहीं करी है।
पूरी तरह से, चाहे इलेक्ट्रोल बॉन्ड हो, चाहे पीएम केयर्स फंड हो, चाहे वो कोरोना हो और चाहे वो नोटबंदी हो, इस सरकार से ज़्यादा भ्रष्ट सरकार आज तक नहीं आई है।
आपको 1400 करोड़ रुपए इलेक्ट्रल बॉन्ड से मिला।
आपकी सरकार है, एक्शन लीजिए हमारे ऊपर अगर हमने गलत किया है तो।
अगर इलेक्ट्रल बॉन्ड खराब है, घूसखोरी का एक इंस्ट्रूमेंट है।
दस साल से सरकार भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार कर रहे हैं। दस साल से एक व्यक्ति को जेल में डाला हो तो उसका नाम
शांत शांत।
बीच बीच में नहीं बीच
बता दीजिए।
अंजना जी, इनको इतना गुस्सा क्यों आता है?
में नहीं बीच में नहीं बीच में बीच बीच में नहीं बीच में।
पूरे देश को लूट के खा गए और कह रहे हैं कि गुस्सा क्यों आता है?
इनको इतना गुस्सा क्यों आने लगता है? मुझे।
पीएम केयर फंड में चाइना से पैसा आता है, इलेक्टोरल बॉन्ड में पाकिस्तान से पैसा आता है और राष्ट्रवाद का पाठ पढ़ाते हैं ये लोग पूरे देश को। सर्वे आ गया, ओपिनियन पोल आ गया, ये तमाम आपकी एजेंसीज है। पैसा देकर आप टीवी चैनल्स पर ओपिनियन पोल चलवाते हैं और बीजेपी इलेक्टोरल बॉन्ड का पैसा पूरी तरह से इन्हीं कामों पर खर्च करती है। एमएलए खरीदो, सरकारों को गिराओ। अब आलोक शर्मा बीजेपी की ऐसी पोल खोल रहे थे तो भला anjana om kashyap को कैसा बुरा न लगता। उन्हें बुरा तो खूब लग रहा था, लेकिन फिर भी वो कुछ टाइम के लिए खामोश होकर बैठी रही और आलोक शर्मा बीजेपी की सच्चाई लोगों को बताते रहे। आलोक शर्मा आगे बोलते हैं कि जिस सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि ईडी के डायरेक्टर पांच सालों तक गैर कानूनी तरीके से, गलत तरीके से पोस्ट पर रहे, वो व्यक्ति आज कहाँ है? क्या वो देश छोड़कर भाग गया? किसके कहने पर ये तमाम सीबीआई, ईडी और इनकम टैक्स की रेड होती हैं? पहले रेड कराओ और फिर काम दे दो और फिर पैसा जेब के अंदर डाल लो। ये जो वसूली कांड चल रहा है, अब इसकी परतें खुलनी शुरू हो गई हैं और जिस तरह से सारी परतें खुलेंगी, मैं तो चैलेंज करता हूं प्रधानमंत्री मोदी को कि पीएम केयर फंड, जिसको सुप्रीम कोर्ट में जाकर ये लोग बोलते हैं कि एक प्राइवेट संस्था है या आरटीआई के दायरे में नहीं आती है, हम पूछना चाहते हैं कि प्रधानमंत्री का नाम लगाकर विदेशों से पैसा क्यों लिया जा रहा है। बस आलोक शर्मा का anjana om kashyap की डिबेट में इतना ही बोलना था कि anjana om kashyap ने आलोक शर्मा को रोकने के लिए इशारेबाजी करना शुरू कर दी। वो गुस्से में अपनी टीम को आंखों से इशारे करने लगी, दबी आवाज में कुछ कहने लगी, क्योंकि हो सकता है कि शायद बीजेपी की इतनी सच्चाई उन्होंने दस सालों में पहली बार सुनी हो, इसी वजह से वो इसे बर्दाश्त ना कर पा रही हो। अब आलोक शर्मा अपना काम कर रहे थे तो अंजना जी कैसे पीछे हट जाती? वो भी तो अपना काम ही कर रही थी, वो भी अपने मालिक को बचाने की पूरी कोशिश कर रही थी। लेकिन अंजना के लिए अफसोस की बात ये रही कि उनकी सारी की सारी हरकतें कैमरों पर कैद होकर सोशल मीडिया पर वायरल हो गई और फिर एक बार लोगों ने गोदी मीडिया कैसी होती है इसको देख लिया है। वैसे अंजना की टीम की भी यहाँ पर जरूरी तारीफ करनी पड़ेगी, क्योंकि जब उन्होंने देखा कि मैडम जी नाराज हो रही हैं, इशारे कर रही हैं, तो फौरन उनकी विंडो को हटा दिया गया ताकि वो अब ये जितनी भी हरकतें थी वो पीछे से कर सकें, क्योंकि जो स्क्रीन थी उसमें से उनकी विंडो को हटा दिया था और जो आलोक शर्मा थे और गौरव भाटिया उनकी विंडो सिर्फ नजर आ रही थी सामने।
इसी वजह से अब वो पीछे चली गई थी तो उनकी टीम ने सोचा होगा कि जो इशारेबाजी हैं, जो समझाना चाह रही हैं anjana om kashyap हम लोगों को, उसे समझने में आसानी हो जाएगी। इसी वजह से यहाँ पर उनकी टीम की भी तारीफ करनी बहुत जरूरी है कि किस तरह चालाकी से उन लोगों ने ये सब काम किया है। खैर दोस्तों, जिस तरह से ये जो गोदी मीडिया के एंकर हैं वो दिखाते हैं कि हम किसी एक पार्टी विशेष के साथ मिलकर काम कर रहे हैं, उसके प्रवक्ता बने जा रहे हैं, वो वाकई बहुत अफसोस की बात है। खैर दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है इस मुद्दे पर, हमें अपनी राय जरूर दें और बाकी तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।